Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बात करूंगी बारिश के मौसम का सबसे फेमस प्लांट Rajnigandha, जिसे इंग्लिश में ट्यूब रोज़ भी कहते हैं। इसीलिए मैं नर्सरी से Rajnigandha का पौधा ले आई। ये मार्च में या फिर अर्ली अप्रैल में आप लगा सकते हैं। नर्सरी से लाने के बाद अब मैंने इसे एक दो दिन ऐसे ही घर पे रख दिया। अब इसके बाद मैं इसका रिपोर्टिंग करने वाली हूँ। इसके लिए आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने आठ से दस इंच का एक पॉट लिया, जिसमें दो से तीन ड्रेनेज होल्स बने हुए हैं। मैं आठ से दस इंच का पॉट इसीलिए लिया है क्योंकि जितना बड़ा पॉट होगा उतनी ही अच्छी तरह ये Rajnigandha का प्लांट ग्रो करेगा। अब इन ड्रेनेज होल्स को मैं क्ले पीसेस के मदद से कवर कर दूंगी। अब इन बल्ब्स के लिए हमें ऐसी मिट्टी तैयार करनी है जो पोरस हो, ताकि बल्ब को नीचे की तरफ ग्रो करने में आसानी हो। अब मैं इसमें ट्वेंटी परसेंट कंस्ट्रक्शन सैंड से सबसे पहले नीचे बेस बनाया और अच्छी तरह प्रेस कर दिया। इसके बाद मैं सॉइल मिक्स, जिसमें गार्डन सॉइल, वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद मिला के बनाया है, उसे पॉट में अच्छी तरह डाल दूंगी। मतलब सॉइल वेल ड्रेन्ड और रिच होना चाहिए। सॉइल मिक्स डालने के बाद उसे अच्छी तरह से प्रेस कर दिया ताकि कहीं भी एयर पॉकेट्स ना रहे। इसके बाद बारी है इस प्लास्टिक कंटेनर को काट के हटाने की। तो मैं इसे केयरफुली कैंची की मदद से काट के हटा दूंगी। अब काटने के बाद अब धीरे से इसके प्लास्टिक कंटेनर को फाड़ के मैं इस मिट्टी समेत पौधे को निकालूंगी और धीरे-धीरे मिट्टी को अलग कर दूंगी ताकि मैं इन बल्ब्स को अलग-अलग कर सकूं। और हमें ये भी ख्याल रखना होगा कि इससे इन रूट्स को कोई नुकसान ना पहुंचे। इसके बाद तीन से चार इंचेस का होल करके बल्ब को अच्छी तरह लगा दिया। बल्ब्स को लगाने के बाद ठीक तरह से आसपास के सॉइल को प्रेस कर दिया ताकि वो इधर-उधर ना गिर सके। अब मैं बाकी बल्ब्स को भी इसी तरह थोड़ी-थोड़ी दूर पर लगा रही हूँ ताकि उन्हें ग्रो करने में आसानी हो। हमें एक पॉट में कम से कम चार या पाँच बल्ब्स लगाने चाहिए।
इसके बाद बल्ब्स को अच्छी तरह से लगा लेने के बाद अब मैं ऊपर ऊपर से सॉइल मिक्स स्प्रेड कर दूंगी, जिससे कि बल्ब अच्छी तरह सॉइल के अंदर फिक्स हो जाए। अब सॉइल देने के बाद अब मैं सारे बल्ब के आसपास को फिर से अच्छी तरह से प्रेस कर दूंगी ताकि बल्ब अपनी जगह पर फिक्स हो जाए और उसे ग्रो करने में आसानी हो। अब इन सारी चीज़ों के बाद अब बारी है पानी देने की। अब मैं इसमें पानी डालूंगी और ये जो आप पानी देख रहे हैं ये बारिश का पानी है जो मैंने दो दिन पहले हुए बारिश में कलेक्ट किया था। अब पानी बिल्कुल धीरे धीरे देना चाहिए ताकि बल्ब्स को कोई नुकसान ना पहुंचे और मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रहनी चाहिए, ना कि गीली। Rajnigandha के पौधे को दिन में छः से आठ घंटे की धूप चाहिए होती है, तो इसे हम सेमी शेडेड एरिया में रख देंगे। अब ये जुलाई के एंड में या फिर अगस्त से फ्लावरिंग करना शुरू करेगा और नवंबर तक रहेगा। So friends, if you all like my video then please like, share, comment and don't forget to subscribe my channel. Have a good day.